हेलो बच्चा लोग, कैसे हो? बच्चों क्लास को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मुझे ये बता दो मेरा ऑडियो और वीडियो क्लियर है, और अगर मेरा ऑडियो और वीडियो क्लियर हो तो थम्स अप करके जल्दी से मेरे को बता दो। हेलो बच्चा लोग, हेलो। तो I repeat बच्चों, अगर मेरा ऑडियो और वीडियो क्लियर हो तो जल्दी से थम्स अप देके मेरे को बताओ। Good evening, good evening. Okay okay okay, all right, तो बिल्कुल ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो a very happy new year and I guess ये साल आपके लिए बहुत अच्छा रहे। आप जो भी प्रिपरेशन कर रहे हो उसको बहुत अच्छे से आगे लेकर जाओ। और टर्म टू का जूलॉजी हम फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। अब कंटिन्यू वाली बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि टर्म टू का जूलॉजी का पहला चैप्टर कौन सा था, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज, वो ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। NCERT Wallah चैनल पर आपको उसके वीडियोस मिल जाएंगे, आप वहां से कवर कर सकते हो जिन लोगों ने कवर नहीं करा है। और यहां से हम एक नई यूनिट को स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि है biotechnology. और biotechnology का अगर लास्ट दो तीन साल से देखा जाए तो पहली चीज नीट में बहुत क्वेश्चंस आते हैं, और NCERT की मतलब स्टेटमेंट्स बच्चों को समझ में कम आती है, तो इसको बहुत अच्छे से कवर करेंगे। और हम स्टार्ट कर रहे हैं biotechnology के पहले चैप्टर से, that is biotechnology principles and processes से, राइट। तो हेलो बच्चों, welcome to this amazing platform of physics wallah. My name is Vikas. क्या लाया हूं इन टुडेज बायोलॉजी क्लास, चलो जानते हैं। तो बच्चों आज का जो हमारा गोल है, जो हम कवर करेंगे, पहले तो अब इंट्रोडक्शन अबाउट biotechnology कि क्या है biotechnology, कहां से शुरुआत हुई, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके प्रिंसिपल्स को। क्या बोला मैंने, biotechnology को स्टार्ट करने से पहले हम पहले तो biotechnology के बारे में जानेंगे कि कहां से लगा कि कुछ इस चीज की शुरुआत करनी चाहिए, और then we will talk about the principles of biotechnology. इन दो चीजों को हम कवर करेंगे एंड then इससे ही रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस को आज के लेक्चर में कवर करेंगे, राइट। ओके ओके, तो biotechnology, सबसे पहले biotechnology का मतलब समझते हैं। अब देखो biotechnology को अगर आप देखो तो बायो यानी क्या, बायो यानी क्या बच्चों, लिविंग ऑर्गेनिजम्स, और टेक्नोलॉजी मतलब क्या, बायो मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स और टेक्नोलॉजी मतलब क्या? टेक्निक्स। टेक्नोलॉजी मतलब क्या? टेक्निक्स। तो एक स्टेटमेंट लिखी हुई है, देखो, biotechnology deals with, biotechnology deals with techniques of using living organisms और enzyme from organisms to produce product and processes that are useful to humans. ये है biotechnology की डेफिनेशन। अब बात यह आती है कि मतलब क्या है। तो देखो मैंने पहले बताया, बायो मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल कर रहे हो और लिविंग ऑर्गेनिज्म से आप क्या जोड़ रहे हो? टेक्निक्स को जोड़ रहे हो। और ऐसा क्यों कर रहे हैं हम? ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि हम कुछ ऐसी प्रोसेसेस डेवलप कर पाए या फिर कुछ ऐसे प्रोडक्ट बना पाए जो हमारे लिए, यस, इस ग्रीडी ह्यूमन के लिए यूजफुल हो। तो देखो क्या लिखा है, biotechnology deals with techniques of using living organisms. Biotechnology deal करता है उन टेक्निक से जिससे हम लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर एंजाइम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म से, एंजाइम फ्रॉम ऑर्गेनिजम्स, ताकि हम क्या कर सके, ताकि हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट या प्रोसेसेस बना सके जो हमारे लिए क्या हो, यूजफुल हो। क्योंकि ह्यूमन तो है ग्रीडी, तो उन चीजों को फुलफिल करने के लिए क्या चाहिए, चीजें डेवलप करनी पड़ेगी, राइट। ओके, तो ये तो हो गया अबाउट द डेफिनेशन। अब देखो जब biotechnology की बात करते हैं तो ना आपका दिमाग थोड़ा सोच में चलना चाहिए। अब क्या सोच में चलना चाहिए भाई? मैंने बोला लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ टेक्निक्स को जोड़ना है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ टेक्निक्स को जोड़ना है। अब जरा सोचो बच्चों, कर्ड को बनाया आपने, अभी आपने माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर का चैप्टर कवर करा, राइट। तो कर्ड को बनाना हो, ब्रेड को बनाना हो या वाइन को बनाना हो, इन तीनों ही प्रोसेस में लिविंग ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व होता है। या फिर हम बोल सकते हैं कि ये तीनों की तीनों माइक्रोब्स मेडिएटेड प्रोसेस है। माइक्रोब्स मेडिएटेड प्रोसेस मतलब यहां पर लिविंग ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व हो रहा है, बट इसको biotechnology में नहीं रखा गया, इन प्रोसेस को biotechnology में नहीं रखा गया। अब बात यह आती है इनको biotechnology में क्यों नहीं रखा गया, क्योंकि देखो यहां पर आप माइक्रोब से प्रोडक्ट जनरेट करवा रहे हो, यहां पर आप क्या कर रहे हो, माइक्रोब से प्रोडक्ट जनरेट करवा रहे हो डायरेक्टली, मतलब वो नॉर्मली उसे बना रहा है। Biotechnology में क्या होता है, biotechnology में एक्चुअल में हम यूज करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। क्या इस्तेमाल करते हैं हम? इस्तेमाल करते हैं genetically modified organism, genetically modified organism. अब इसका क्या मतलब है? इसका सिंपल सा मतलब क्या है बच्चों, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है? देखो आपको पता है हर ऑर्गेनिज्म के अंदर उसका क्रोमोसोम के सेट होते हैं। हर ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम का सेट होता है, उसको बोलते हैं जीनोम। अगर उस जीनोम में हम मॉडिफिकेशन कर दे, मतलब अगर उसके जीनोटाइप में मॉडिफिकेशन कर दे, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलोगे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो अगर जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से हम प्रोडक्ट बनवा रहे हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्या बना रहे हैं हम, प्रोडक्ट बना रहे हैं, और वो भी कैसे बना रहे हैं, लार्ज स्केल पे बना रहे हैं, तो इसको biotechnology में रखा गया है।
क्या बोला मैंने? अगर जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म यानी एक ऑर्गेनिज्म का जीनोम हमने मॉडिफाई कर लिया है और उससे हम प्रोडक्ट बनवा रहे हैं लार्ज स्केल पे, तो इसको हम Biotechnology में रख सकते हैं। कर्ड बनाना, वाइन बनाना, ब्रेड बनाना, इसको क्यों नहीं रखा गया? क्योंकि माइक्रोब्स मेडिएटेड प्रोसेस है। ये नॉर्मली माइक्रोब बना रहा था, उसको हमने लार्ज स्केल पे ट्रांसफर करा। नॉर्मली माइक्रोब अपने मेटाबॉलिज्म में बना रहा था, हमने उसको लार्ज स्केल पे ट्रांसफर करा। लेकिन यहां पर तो हम बाहर से जीन भेज रहे हैं, यहां से जेनेटिकली मॉडिफाइड आप क्या कर रहे हो, जीनोम मॉडिफाई कर रहे हो, और जीनोम मॉडिफाई मतलब आप बाहर से कोई जीन भेज रहे हो और तब प्रोडक्ट बना रहे हो लार्ज स्केल पे, तो थोड़ा सा डिफरेंस है। तो इस वजह से कर्ड बनाना, ब्रेड बनाना, वाइन बनाने को Biotechnology में नहीं रखा गया है, इसको रखा गया है, ठीक है, रेस्ट्रिक्टेड सेंस पे। क्लियर, समझ में आई बात? ओके, अब आगे की कहानी सुनो। तो ये तो हो गया Biotechnology के बारे में कि किसको रखा गया है, किसको नहीं रखा गया है, राइट। अब Biotechnology के अगर एग्जाम्पल ले, मतलब ऐसी टेक्निक्स के बारे में बात करें जिससे हम अपने लिए यूजफुल प्रोडक्ट बना सकते हैं, तो क्या-क्या रखा गया है अब देखना। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का। अब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मतलब क्या? फर्टिलाइजेशन कहां हो रहा है बच्चा लोग? फर्टिलाइजेशन हो रहा है लेबोरेटरी में। और इसको हम किससे रिलेट करते हैं आपको पता है ना, टेस्ट ट्यूब बेबी। क्या करते हैं इसमें? बेबी को टेस्ट ट्यूब में बनाते हैं? जी नहीं, इसमें हम ये करते हैं कि एक टेस्ट ट्यूब में लिया मेल गैमेट और दूसरे टेस्ट ट्यूब में क्या लेंगे, फीमेल गैमेट। मेल गैमेट का मतलब स्पर्म, फीमेल गैमेट का मतलब ओवा। और उसको पेट्री डिश में, उसको पेट्री डिश में क्या करते हैं, मीट करवाते हैं। ये आपने रिप्रोडक्टिव हेल्थ वाले लेक्चर में पढ़े होंगे। क्या बोला मैंने? <clears throat> इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। बच्चों इन विट्रो, इन विट्रो का मतलब लेबोरेटरी में फर्टिलाइजेशन। अब लेबोरेटरी में फर्टिलाइजेशन करवाना है तो आपको चाहिए गैमेट्स, आपको चाहिए गैमेट्स। तो हम क्या करते हैं, टेस्ट ट्यूब में भी क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक टेस्ट ट्यूब में रखा मेल गैमेट को, दूसरे टेस्ट ट्यूब में रखा फीमेल गैमेट को, पेट्री डिश में दोनों का मीट करवाया, फर्टिलाइजेशन करवाया। तो यहां पर फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर ना होके लेबोरेटरी में हो रहा है। देख रहे हो आप, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करके, भाई जो हम सेल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, जो गैमेट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बट आर्टिफिशियली इसको कर रहे हैं, आर्टिफिशियली इसको कर रहे हैं, तो इसको रखा गया है Biotechnology में। तो पहला एग्जांपल हो गया in vitro fertilization leading to a test tube baby, एक एग्जांपल हो गया Biotechnology की प्रोसेस का, ठीक है। Synthesizing a gene and using it. अब बच्चों जीन तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जीन कहां प्रेजेंट होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो हमने एक जीन को सिंथेसाइज करा। फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनिज्म में जीन खराब है, हमें उसकी सीक्वेंस पता है, तो उस सीक्वेंस को हम केमिकली सिंथेसाइज कर सकते हैं लेबोरेटरी में उस जीन को, और देन उसको यूज कर रहे हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड है क्या जीन, लेकिन उसको हम आर्टिफिशियली सिंथेसाइज कर रहे हैं। सिंथेसाइज कर रहे हो तो बड़े लेवल पे करोगे, लार्जर स्केल पे प्रोडक्ट बना रहे हो और उसको यूज कर रहे हो, Biotechnology होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। क्लियर है बात, यहां तक सही है?
ऑल राइट, अब आगे की कहानी सुनो। डेवलपिंग अ डीएनए वैक्सीन, भाई ये तो बहुत अच्छे से समझो, कोरोना के टाइम पे डीएनए वैक्सीन वाला पॉइंट बहुत ज्यादा जरूरी है। बच्चों आपको पता है वैक्सीन जो हमने बनाई, हमारे पास कई सारी वैक्सीन अवेलेबल है, कई सारी वैक्सीन अवेलेबल है, तो हमने एक बड़े लेवल पे बनाई है ना वैक्सीन, बड़े लेवल पे बनाई है, लार्ज स्केल पे बनाई है। बट सिंस हमने इसे आर्टिफिशियली सिंथेसाइज करा है, ह्यूमन ने सिंथेसाइज करा है और लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मदद से सिंथेसाइज करा है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मदद से सिंथेसाइज करा है, लार्ज स्केल के लिए सिंथेसाइज करा है, क्या इसको Biotechnology में रखेंगे कि नहीं रखेंगे? बिल्कुल। और डीएनए का इस्तेमाल कर रहे हो आप, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं ऑर्गेनिज्म में, Biotechnology में होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अब देख रहे हो उसी डेफिनेशन से रिलेट अगर आप करोगे तो आपको समझ में आ रहा है इनको Biotechnology में क्यों रखा गया है। क्लियर बात? Okay, correcting a defective gene. अभी देखो मैंने बात करी थी synthesising a gene and using it, हम जीन को सिंथेसाइज कर रहे हैं। क्यों सिंथेसाइज कर रहे हो, क्यों जीन बना रहे हो? क्योंकि हो सकता है किसी ऑर्गेनिज्म में वो जीन फंक्शनल ना हो, वो जीन अच्छे से काम ना कर पा रहा हो, उस जीन की सीक्वेंस खराब हो, तो हमने जीन को सिंथेसाइज करा। क्यों कर रहे हैं सिंथेसाइज? ताकि हम एक डिफेक्टिव जीन को क्या कर सके, करेक्ट। अब डिफेक्टिव जीन को आप करेक्ट कर रहे हो, मैं क्या बोल रहा हूं, इतना आसान है? पहली बात तो आसान नहीं है। और अगर हम कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, हम एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में जिसमें जीन खराब है, आप उसमें जीन ट्रांसफर कर रहे हो, कर दिया, उसका मॉडिफिकेशन हो गया कि नहीं हो गया भाई? पहले इसके अंदर वो जीन फंक्शनल नहीं था, वो जीन फंक्शनल है, जेनेटिकली मॉडिफाइड हो गया। और अगर एक ऑर्गेनिज्म के लिए कर रहे हैं, ये बात तो हमने समझ ली, बट अगर ऐसे बड़े बहुत सारे लोगों के लिए कर रहे हैं, भाई कई लोगों में कई सारे जीन डिफेक्टिव हो सकते हैं, तो अगर कई सारे लोगों के लिए कर ले तो एक बड़े लेवल पे कर रहे हैं, अगेन जेनेटिकली मॉडिफाइड करा करा, लार्ज स्केल पे करा करा, Biotechnology में होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, तो इसको भी रख सकते हैं। पॉइंट समझ में आया? क्लियर? पॉइंट क्लियर है यहां तक कि किस तरीके से ये जो चार एग्जांपल मैंने मेंशन करे इनको Biotechnology में रखा गया। बेसिक प्रिंसिपल वही है कि ऑर्गेनिज्म को जेनेटिकली मॉडिफाई करना है, लार्ज स्केल पे चीजों को प्रोड्यूस करना है, क्योंकि ह्यूमन का काम तभी चलेगा जब बड़े स्केल पे प्रोडक्ट बनेगा। वैक्सीन दो बंदों के लिए, दस बंदों के लिए, हजार बंदों के लिए नहीं बनी, बहुत बड़ी पॉपुलेशन के लिए बनी है। ठीक है, क्लियर? ओके, जल्दी जल्दी क्लियर, ठीक है। अब बच्चों यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology के रिलेटेड कुछ बात करते हैं। यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology, जिसको हम EFB भी बोलते हैं, इसने ना Biotechnology की एक डेफिनेशन दी है। यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology ने, यानी EFB ने Biotechnology की एक डेफिनेशन दी है। और इस डेफिनेशन को देने से पहले उन्होंने दो चीजों को ध्यान में रखा। किसको ध्यान रखा? दो चीजों को। देखो एक तो रखा बच्चों ट्रेडिशनल व्यू को ध्यान में, एक तो किसको रखा? ट्रेडिशनल व्यू को, और दूसरा रखा बच्चों मॉडर्न मॉलिक्यूलर biotechnology को। Biotechnology की डेफिनेशन को देने के लिए यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology यानी ईएफबी ने दो पॉइंट्स को ध्यान रखना। एक तो ट्रेडिशनल व्यू याद रखा, भाई biotechnology का ट्रेडिशनल व्यू क्या है, क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास, और मॉडर्न मॉलिक्यूलर biotechnology को उस मिलाया उसके साथ, और एक फाइनल डेफिनेशन दी। क्या फाइनल डेफिनेशन दी? It is the integration of natural science. Biotechnology integration है नेचुरल साइंस का। नेचुरल साइंस मतलब ट्रेडिशनल व्यू, किसके साथ बच्चों? ऑर्गेनिजम्स के साथ। ऑर्गेनिजम्स में क्या आ सकता है? सेल्स आ सकती है, सेल्स के पार्ट आ सकते हो, मॉलिक्यूलर एनालॉग्स आ सकते हैं। किस लिए? ताकि हम कुछ प्रोडक्ट या सर्विसेज बना सके जो हमारे लिए फायदेमंद हो। इस डेफिनेशन को ध्यान से समझे। यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology ने biotechnology की डेफिनेशन दी, क्या दी? It is the integration of natural science. ये इंटीग्रेशन है नेचुरल साइंस का। नेचुरल साइंस मतलब ट्रेडिशनल व्यू, जो इंफॉर्मेशन है हमारे पास, किससे? ऑर्गेनिज्म से। किससे? ऑर्गेनिज्म से। ऑर्गेनिज्म क्या हो सकता है? ऑर्गेनिज्म की बात करें बच्चों, सेल हो सकती है, बिल्कुल सेल का पार्ट हो सकता है, yes, there of molecular analogues. भाई सेल के अंदर मॉलिक्यूल्स भी तो होते हैं ना, biomolecules, DNA, RNA, protein, carbohydrate, fat, उनका किस लिए? ताकि हम कुछ प्रोडक्ट या सर्विसेज बना सके। ठीक है, डेफिनेशन कंप्लीट करें। It is the integration of natural science and organisms, cells, part, thereof molecular analogues for product and services. Simple, जो हमने पढ़ा है उसी को उन्होंने मॉडिफाइड फॉर्म में बना दिया। और क्या चीज ध्यान रखी? एक ट्रेडिशनल व्यू रखा ध्यान, और एक मॉडर्न मॉलिक्यूलर biotechnology को उन्होंने ध्यान में रखा। क्लियर? ओके, बताओ मुझे क्लियर है यहां तक? ओके, चलते हैं आगे। सो, अगर आपको याद हो आज के लेक्चर में मैंने बोला था पहले इंट्रोडक्शन biotechnology का, तो आपने समझा कि biotechnology टर्म का मतलब क्या है। इंट्रोडक्शन में भी पूरी बात खत्म नहीं हुई है। हमने biotechnology का कुछ मतलब जाना, हमने ये भी जाना कि कौन सी प्रोसेस को biotechnology में रख सकते हैं, क्यों रख सकते हैं, क्या डेफिनेशन है biotechnology की, क्यों डेफिनेशन है biotechnology की, तो ये सब चीजें हमने समझी। ठीक है बात। अब प्रिंसिपल्स पढ़ रहे हैं। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं? प्रिंसिपल्स। और इस प्रिंसिपल के बाद हम दोबारा से समझेंगे कि biotechnology इवॉल्व करने की क्या जरूरत थी। यस भाई, कभी ना कभी एक होता है ना, वही याद करो न्यूटन वाला सेब गिरा, अब वो तो बैठ गए भैया, सेब गिरा तो गिरा क्यों, उन्होंने ग्रेविटेशन पूरा शुरू कर दिया। ठीक है, तो सिमिलरली biotechnology की नीड क्यों पड़ी ये भी जानेंगे, क्या नीड थी इसके पीछे। ठीक है, बट पहले प्रिंसिपल्स को हम डिस्कस कर रहे हैं, हम चल रहे हैं विद रेफरेंस टू एनसीईआरटी। ठीक है बच्चा लोग, चलो समझते हैं।
अब व्हाट इज जेनेटिक इंजीनियरिंग? पहला प्रिंसिपल है बच्चों biotechnology का जेनेटिक इंजीनियरिंग। Biotechnology का पहला प्रिंसिपल, पहला सिद्धांत biotechnology का जेनेटिक इंजीनियरिंग। अब सुनो, जेनेटिक इंजीनियरिंग, जीन में इंजीनियरिंग, जेनेटिक इंजीनियरिंग जीन में इंजीनियरिंग, जेनेटिक मटेरियल में इंजीनियरिंग। पॉइंट समझना, जेनेटिक इंजीनियरिंग खुद को एक्सप्लेन कर रहा है, जेनेटिक मटेरियल में इंजीनियरिंग। अब एक बात बताओ, अगर एक ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म है, उसके आप जेनेटिक मटेरियल में चेंज लाओगे, उसके जेनेटिक मटेरियल में इंजीनियरिंग करोगे, तो अगर जीन का एक्सप्रेशन चेंज होगा तो ऑर्गेनिज्म में दिखेगा कि नहीं दिखेगा? बिल्कुल याद कर लो जेनेटिक्स, आप पढ़ चुके हो principle of inheritance and variation chapter, क्या पढ़ा था कि जीनोटाइप फिनोटाइप को कंट्रोल करता है, जीनोटाइप फिनोटाइप को कंट्रोल करता है। इन दी सिमिलर वे अगर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मटेरियल मॉडिफाई करेंगे तो उसके फिनोटाइप में वो दिखेगा। This is genetic engineering, simple. देखो, to alter the chemistry of genetic material, हम जेनेटिक मटेरियल की बच्चों केमिस्ट्री को क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। अब देखो जेनेटिक मटेरियल की बात करते हैं तो आप पढ़ चुके हो मैक्सिमम ऑर्गेनिज्म में डीएनए, कुछ ऑर्गेनिज्म में आरएनए। आरएनए वाला कौन बता दो चैट बॉक्स में, आरएनए जिसका जेनेटिक मटेरियल होता है क्या बोलते हैं उसको? To alter the chemistry of genetic material DNA and RNA, introduce into the host cell, उसके बाद changing the phenotype of the host, changing the phenotype of the host. क्या लिखा है मैंने? जेनेटिक इंजीनियरिंग का मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम होस्ट के जेनेटिक मटेरियल में चेंज ला रहे हैं। वायरस, कोई कई बच्चों ने आंसर करा है वायरस, बट एक बच्चे ने आंसर पर्टिकुलरली करा है यस रेट्रोवायरस। अरे भाई आरएनए एज अ वायरस, ओ sorry RNA as a genetic material किसमें होता है? वायरस में होता है, बट कौन सा वायरस होता है? रेट्रोवायरस होता है भाई। एक्चुअल आंसर तो बताओ। हाँ जी, जेनेटिक इंजीनियरिंग को देखो, to alter the chemistry of genetic material, हमने जेनेटिक मटेरियल की केमिस्ट्री को ऑल्टर करा। जेनेटिक मटेरियल क्या, कुछ में आरएनए, मैक्सिमम में डीएनए। उसके बाद बच्चों किसमें डाला इस जेनेटिक मटेरियल को?
या बेसिकली हमने जेनेटिक मटेरियल को ऑल्टर करा है, तो किसके अंदर हो रहा है ये? होस्ट के अंदर। Introduce into the host cell इसलिए लिखा है क्योंकि अगर आप फॉरेन जीन को ला रहे हो, देखो हमने जेनेटिक मटेरियल को कैसे ऑल्टर करा, हमने एक ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक मटेरियल को कैसे ऑल्टर करा, हमने बाहर से उसमें एक जीन डाला। अब फॉर एग्जांपल उसके पास थे उनतीस जीन, अब हो गए हैं तीस जीन, तो ऑल्टर हो गया भाई, एक नया जीन एक्सप्रेस हो गया तो थोड़ा सा तो चेंज आएगा। तो हमने इंट्रोड्यूस करा होस्ट सेल में, और इंट्रोड्यूस करने के बाद जब वो तीसवां जीन भी एक्सप्रेस करेगा तो होस्ट के फिनोटाइप में क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा। अब होस्ट के फिनोटाइप में क्यों चेंज आया? क्योंकि जीनोटाइप ही फिनोटाइप को कंट्रोल करते हैं। और ये हो गया सिंपल सा क्या, जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्लियर है? एक बच्चे ने बोला टोबैको मोज़ेक वायरस, हाँ ठीक है, गुड, अच्छे एग्जांपल पे आ गया। ओके बताओ ये क्लियर है? तो ये हो गया genetic material, genetic engineering. Okay okay alright, अब आगे चलते हैं। अब बात करते हैं बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग को। बच्चों बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग को हम केमिकल इंजीनियरिंग भी बोलते हैं। बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं केमिकल इंजीनियरिंग। अब इसका क्या मतलब है, एक बात बताओ मुझे, क्या बात समझनी है आपको? पता है माइक्रोब्स की बात करूं या मैं microorganisms की बात करूं, माइक्रोब्स की बात करूं या microorganisms की बात करूं, ये चारों तरफ प्रेजेंट है, ठीक है। हमने बोला हम जेनेटिकली मॉडिफाई कर रहे हैं ऑर्गेनिज्म को, जीनोम में मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, बट तब भी एक चांस है ना क्या कि जब आप उस माइक्रोब को ग्रो करवा रहे होगे, आप लार्ज स्केल पे जब उस माइक्रोब को ग्रो करवाओगे तो देयर इज अ चांस कि सराउंडिंग से कंटामिनेशन हो जाए, राइट। तो अगर आपको स्पेसिफिक प्रोडक्ट चाहिए, अगर आपको स्पेसिफिक प्रोडक्ट चाहिए एक पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म से, तो आपको एनवायरनमेंट कैसे रखना पड़ेगा? स्टेराइल एनवायरनमेंट रखना पड़ेगा, माइक्रोबियल कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट रखना होगा, तभी आपको डिजायरेबल प्रोडक्ट मिल पाएगा लार्ज स्केल पर। तो यही तो है बायो प्रोसेस। देखो ना, बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग, लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ प्रोसेस करी जा रही है। क्या प्रोसेस करी जा रही है भाई? लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिजायरेबल प्रोडक्ट एक्सट्रैक्ट करा जा रहा है। और डिजायरेबल प्रोडक्ट कब एक्सट्रैक्ट होगा? जब माइक्रोबियल कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट होगा। स्पेसिफिक प्रोडक्ट चाहिए हमें, कंटामिनेशन नहीं चाहिए, क्योंकि अगर पहले से ही वो कंटामिनेटेड प्रोडक्ट होगा तो हम उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, राइट। देखो, maintenance of sterile, maintenance of sterile that is microbial contamination free environment, ambience.
क्या लिखा है? Maintenance of sterile, that is microbial contamination free ambience. क्यों? To enable growth of, enable growth of desired microbe, और क्या बोल सकते हैं डिजायर्ड माइक्रोब के अलावा बच्चों? Eukaryotic cell at large scale. और ऐसा क्यों कर रहे हैं हम? फॉर बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, भाई प्रोडक्ट्स के लिए कर रहे हैं हम। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर वैक्सीन्स, एंटीबायोटिक्स, एंजाइम्स भी लिख सकता हूं मैं। देखो क्या लिखा है मैंने, बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग या केमिकल इंजीनियरिंग जिसे हम बोलते हैं, क्या बोला है मैंने? हम यहां पर बच्चों स्टेराइल एनवायरनमेंट को क्रिएट कर रहे हैं। स्टेराइल एनवायरनमेंट का मतलब माइक्रोबियल कंटामिनेशन फ्री, माइक्रोब्स के कंटामिनेशन से फ्री एनवायरनमेंट को रख रहे हैं। क्यों? ताकि हमारा डिजायर्ड जो हमारा माइक्रोब लिया है, जिसको हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड करा है, खाली वो ग्रो करे। अब माइक्रोब के अलावा यूकैरियोटिक सेल लिया है तो खाली वो ग्रो करे। और अगर ऐसा होगा तो हमें डिजायरेबल बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट मिलेगा। अगर ऐसा होगा तो हमें डिजायरेबल बायोटेक्नोलॉजिकल का मिलेगा, प्रोडक्ट मिलेगा, जो क्या हो सकता है, एक वैक्सीन हो सकती है, एंटीबायोटिक हो सकता है, एंजाइम हो सकता है। तो ये है दो प्रिंसिपल Biotechnology के, एक है जेनेटिक इंजीनियरिंग, दूसरा है बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग, जिसको हम केमिकल इंजीनियरिंग भी बोलते हैं। और this is the basis of biotechnology. बताओ मुझे, ये दोनों क्लियर हैं आपको? बिल्कुल, एंजाइम्स मैंने मेंशन नहीं करा है, बट एंजाइम्स ले सकते हैं, राइट? वेल, वेरी गुड। तो ये हो गया हमारा क्या, क्या पढ़ा है हमने? हमने पढ़े हैं प्रिंसिपल ऑफ Biotechnology, दो दो, जेनेटिक इंजीनियरिंग और दूसरा बच्चा कौन, बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग और केमिकल इंजीनियरिंग। अब हम चलते हैं कि कहां से शुरुआत हुई या कहां से लगा यार Biotechnology आना चाहिए, कहां से वो डेवलप हुई, ठीक है। आओ बच्चे, बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग का मतलब क्या है? देखो, बायोप्रोसेस लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ आपको कोई प्रोसेस करवानी है। क्या प्रोसेस करवानी है? लिविंग ऑर्गेनिज्म से हमें डिजायरेबल प्रोडक्ट डेवलप करवाना है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिजायरेबल प्रोडक्ट हमें तब मिलेगा जब हम उसे माइक्रोब कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट में रखेंगे, क्योंकि अगर कंटामिनेशन होगा तो अनवांटेड प्रोडक्ट होंगे, लेकिन अगर कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट होगा तो हमें खाली डिजायरेबल प्रोडक्ट मिलेगा, वो भी लार्ज स्केल पे, जैसा कि वैक्सीन, एंजाइम या एंटीबायोटिक। ठीक है, क्लियर बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग?
तो ये कुछ एनसीईआरटी की स्टेटमेंट्स मैंने यहाँ पर बच्चा लोग रखी है ताकि मैं आपको बेसिकली ये बता पाऊँ कि कहाँ से शुरुआत हुई। तो मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना और एक एक पॉइंट को समझना, तभी आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर एनसीईआरटी क्या बोल रही है और कहाँ से हमारी ये biotechnology पे गाड़ी पहुँची। हाँ जी बच्चा लोग, आपको पता है रिप्रोडक्शन दो तरीके का होता है। रिप्रोडक्शन दो तरीके का होता है, एक होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और देखो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक सिंगल ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? एक सिंगल ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होता है, यानी यूनिपेरेंटल बोल सकता हूं, सिंगल पेरेंट का। अब देखो अगर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में खाली एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व हो रहा है तो वहां पर इंफॉर्मेशन प्रिजर्व रहेगी। वहां पर इंफॉर्मेशन क्या रहेगी? प्रिजर्व रहेगी। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इंफॉर्मेशन क्यों प्रिजर्व रह रही है? भाई सिंपल सी बात है, जब एक सिंगल पेरेंट है तो उसी के कैरेक्टर कहां जाएंगे? बच्चों में। तो जो इंफॉर्मेशन पेरेंट्स के पास थी वही बच्चों के पास आ गई, बेसिकली क्लोन मिल रहे हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से आपको क्या मिल रहा है? क्लोन। जरा एक स्टेटमेंट देखो, asexual, asexual reproduction preserves, asexual reproduction क्या कर रहा है? प्रिजर्व कर रहा है the genetic information while sexual reproduction permits variation. ये तो मैं आपको बताऊंगा। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रिजर्व कर रहा है जेनेटिक इंफॉर्मेशन, क्यों? क्योंकि ये होता है यूनिपेरेंटल, ये होता है यूनिपेरेंटल, और इससे खाली क्या डेवलप होंगे बच्चा लोग? इससे डेवलप होंगे क्लोन। ठीक है बात। अब आगे की कहानी सुनो। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फिलहाल हम डिफरेंस समझ रहे हैं, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा हम इसकी क्यों बात करें। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व है, इसे बोलते हैं यूनिपेरेंटल, और सिंस जो एक करेक्टर थे उस पेरेंट में वही बच्चों में गए, यानी इंफॉर्मेशन प्रिजर्व रही, जो इंफॉर्मेशन थी वही पास हुई, यानी क्लोन डेवलप हो रहा है, कुछ भी नया नहीं मिल रहा है देखने को, राइट। अब आगे की कहानी सुनो। अगर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें, अगर मैं बात करूं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो बच्चों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, मेल एंड फीमेल। अब देखो दो पेरेंट इन्वॉल्व है तो कुछ इसके कैरेक्टर कुछ इसके कैरेक्टर, दोनों के कैरेक्टर मिलके बच्चे में आएंगे। वो बच्चे को क्या मिल रही है? वेरिएशन मिल रही है। और वेरिएशन बच्चों बेनिफिशियल भी हो सकती है। अगर बेनिफिशियल है तो बाकी के कंपैरिजन में वो बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। मतलब sexual reproduction leads to variation, और वो बेनिफिशियल भी हो सकती है ऑर्गेनिज्म के लिए। जरा देखो, the advantage of sexual reproduction over asexual reproduction क्या? द फॉर्मर, फॉर्मर मतलब कौन? Sexual reproduction provides opportunity for variation. Sexual reproduction provide करता है अपॉर्चुनिटीज किस लिए बच्चों? वेरिएशंस के लिए, और उससे यूनिक कॉम्बिनेशन क्रिएट होते हैं। होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल भाई, दोनों पेरेंट्स का कैरेक्टर आए उस बच्चे में, तो एक नया कैरेक्टर, एक नया यूनिक कैरेक्टर डेवलप होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ठीक है। और देखो some of which may be beneficial, उनमें से कुछ बेनिफिशियल भी हो सकते हैं, किसके लिए? ऑर्गेनिज्म के लिए। उनमें से कुछ बेनिफिशियल भी होते हैं ऑर्गेनिज्म के लिए। ऑर्गेनिज्म मतलब एक तरीके से हम बात किसकी कर सकते हैं? As well as the population.
क्या समझा हमने अब तक का? फिर से सुनो, हमने बोला कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में अगर इन्वॉल्व होंगे दो पेरेंट्स तो क्या आएगी? वेरिएशन, ठीक है। अब वेरिएशन का मतलब क्या है? देखो दो पेरेंट्स के कैरेक्टर मिले तो एक नया कैरेक्टर डेवलप हुआ, मतलब एक नया यूनिक कैरेक्टर क्या हुआ, डेवलप हुआ, ठीक है। और ये जो वेरिएशन है ये बेनिफिशियल भी हो सकती है। अगर एक ऑर्गेनिज्म के लिए बेनिफिशियल है तो एक पॉपुलेशन में है बहुत सारे ऑर्गेनिज्म, तो एट द एंड किसमें दिखेगा, वो पॉपुलेशन में दिखेगा। यहां तक बात क्लियर? यहां तक की बात क्लियर? फॉरवर्ड मतलब बच्चे पहले वाला, जैसे कि यहां पर है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। अब आओ, अब मेरी एक बात को सुनना। Sexual reproduction, sexual reproduction, sexual reproduction, बच्चों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू हम हाइब्रिड्स बना सकते हैं ना। हाइब्रिड मतलब एक कैरेक्टर एक्स के, एक कैरेक्टर वाई के। अगर एक्स वाई से कंफ्यूजन हो रही है क्रोमोसोम में तो एक कैरेक्टर पी के, एक कैरेक्टर क्यू के, तो मतलब क्या बन रहा है, पी क्यू बन रहा है। हाइब्रिड्स, हाइब्रिड्स में क्या करते हो आप? हाइब्रिड्स में दो सुपीरियर वैरायटी चूज करते हो, एक सुपीरियर वैरायटी है पी, एक दूसरी सुपीरियर वैरायटी है क्यू, दोनों के कैरेक्टर आ जाएंगे, क्या बन जाएगा, पी क्यू, ठीक है। इसको मैं बोल सकता हूं ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन। और आप ऐसे ही करते हो कि देखो हाइब्रिड्स आप प्लांट्स में भी डेवलप करते हो, एनिमल्स में भी डेवलप करते हो। लेकिन एक बात को ध्यान से सुनना, जब आप हाइब्रिड डेवलप करते हो तो हम हाइब्रिड में जनरली क्या बात करते हैं, हम हाइब्रिड में जनरली बात करते हैं, हाइब्रिड में हम जनरली क्या बात करते हैं, हाइब्रिड में हम बच्चों जनरली बात करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहां पर दिख रहा हूं एक हाइब्रिड है, एक हाइब्रिड है बच्चों पी और एक है क्यू, ठीक है। अब इन दोनों को मिला रहे हो, आप एक हाइब्रिड बना रहे हो, क्या बन रहा है, पी क्यू। एक एग्जांपल के तौर पे आपको मैं समझा रहा हूं, क्या हमें हाइब्रिड बनाना है, हमें हाइब्रिड बनाना है, ठीक है। एक ऑर्गेनिज्म पी है, एक क्यू है, हमें क्या मिल रहा है, पी क्यू। और हम जनरली क्या बात करते हैं कि ये जो हाइब्रिड डेवलप हुआ है, जो ये हाइब्रिड डेवलप हुआ है, इसके पास क्या है, characters of, characters of both P and Q. Hybrid का मतलब क्या है कि इसके पास पी और क्यू दोनों के कैरेक्टर हैं। और जनरली हम इसमें क्या बात करते हैं कि अच्छे कैरेक्टर ट्रांसफर हुए। एक बात बताओ, ऐसा होता है क्या, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम पर ऐसा कुछ होता है क्या फिल्टर होकर चीजें जाती हैं कि खाली अच्छे कैरेक्टर ही जाएंगे, मतलब डिजायरेबल जीन ही जाएंगे, क्या अनडिजायरेबल जीन नहीं जाएंगे? ऐसा होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कि डिजायरेबल जीन गए, अनडिजायरेबल जीन नहीं गए? भले आप हाइब्रिड बना रहे हो तब भी ऐसा होता है या नहीं, ये बताओ पहले मुझे, बताओ मुझे पहले।
बिल्कुल नहीं आएगा। तो देखो ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक्स की हम बात करें, चाहे वो प्लांट में आप यूज कर रहे हो चाहे एनिमल ब्रीडिंग में कर रहे हो, उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से डिजायरेबल जीन तो जाते हैं, उसकी वजह से डिजायरेबल जीन तो जाते हैं, लेकिन अनडिजायरेबल जीन भी जाते हैं। किसमें? पॉपुलेशन में, हाइब्रिड में। Traditional hybridization procedures used in plant and animal breeding very often leads to inclusion and multiplication of undesirable genes along with the desirable genes. तो desirable gene के साथ undesirable gene भी जाते हैं। बट अब एक कंडीशन सोचो, क्या कंडीशन सोचनी है बच्चों लोग? कंडीशन ये सोचनी है कि अगर मेरे को एक ऐसा ऑर्गेनिज्म बनाना है जिसके पास खाली डिजायरेबल जीन चाहिए, क्या कंडीशन डेवलप हो रही है? हम सोच रहे हैं कि यार ऐसी कंडीशन डेवलप करो कि जो हमें ऑर्गेनिज्म मिले उसके पास खाली डिजायरेबल कंडीशन वाले जीन मिले, अनडिजायरेबल चाहिए ही नहीं। तो क्या आप ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन से या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाली जो टेक्निक है, क्या आप ऐसा कर सकते हो? क्या आप अनडिजायरेबल जीन को फिल्टर कर सकते हो? बताओ। यस, बताओ मेरे को। इंक्लूजन मीन उसे रखना, अंदर इंक्लूड कर रहे हैं। बताओ मुझे आंसर। नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। तो बेटा लोग अब यहीं पर शुरुआत होती है biotechnology की। मतलब biotechnology वो टेक्निक है, biotechnology वो टेक्निक है जिसकी मदद से आप खाली डिजायरेबल जीन को, जिसकी मदद से आप खाली डिजायरेबल जीन को ही ट्रांसफर कर सकते हो ऑर्गेनिज्म में, अनडिजायरेबल को ट्रांसफर करने की कोई जरूरत नहीं है। और अगर ये डिजायरेबल जीन जाएगा ऑर्गेनिज्म में, एक्सप्रेस करेगा और वो प्रोडक्ट आपको मिलेगा। तो ये है शुरुआत biotechnology की। तो ये जो एनसीईआरटी में जो स्टेटमेंट दे रखी है ना, बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं, यार ये, ये क्यों दे रखा है, क्या बेनिफिट है, क्या समझाना चाह रहे हो? तो ये बेनिफिट है। यहां पर आपको ये बताया जा रहा है कि जनरली सोचो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, फिर सेक्सुअल होता है, सेक्सुअल को हम कहते हैं कि वेरिएशन मिल रही है, लेकिन सेक्सुअल में भी ये है कि भाई डिजायरेबल के साथ अनडिजायरेबल जान रहे हैं। तो यहां से एक, एक सोच, एक शुरुआत हुई biotechnology की कि अगर हमें खाली डिजायरेबल चाहिए तो करे क्या। तो यहां से शुरुआत करी हमने biotechnology की। क्लियर? क्लियर? बताओ।
बताओ चलो क्लियर है? ओके ओके ऑलराइट, तो समझ में आया biotechnology तक गाड़ी कैसे पहुँची, कैसे biotechnology की शुरुआत हुई, तो ये रीजन था। अब देखो biotechnology से क्या फायदा हो रहा है। The technique of genetic engineering, अब ये मत बोलना सर जेनेटिक इंजीनियरिंग कहां से हो गया, biotechnology का एक प्रिंसिपल है genetic engineering. The technique of genetic engineering, इसकी मैं बीच की स्टेटमेंट अभी नहीं पढ़ रहा हूं, मैं आपको समझाऊंगा वो कहां से है। देखो the technique of genetic engineering which include creation of recombinant DNA. Genetic engineering की अगर हम टेक्निक के बारे में बात करें तो उसकी मदद से हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना सकते हैं। और मेनली रीजन क्या है इसका, मेन रीजन ये है कि खाली अगर हमें इंट्रोड्यूस करना है क्या बच्चों, वन और set of desirable genes. Biotechnology से क्या बेनिफिट होगा, हम खाली डिजायरेबल जीन्स को ही ट्रांसफर करेंगे विदाउट इंट्रोड्यूसिंग what, खाली डिजायरेबल जीन को ही ट्रांसफर करेंगे without introducing what, undesirable genes into the target organism. तो दिस इज द बेसिस कि biotechnology की मदद से हम खाली डिजायरेबल जीन ही ट्रांसफर कर रहे हैं, अनडिजायरेबल को नहीं कर रहे। और ऐसा करने के लिए देखो तीन टर्म्स मेंशन है यहाँ पर जो मैं आपको आज की क्लास में एक्सप्लेन करूंगा। पहला बच्चा आपको लोग दिख रहा होगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए, दूसरा है जीन क्लोनिंग, तीसरा है gene transfer. Recombinant DNA, gene cloning, gene transfer, ये तीन टर्म्स मेंशन कर रखे हैं जो हम यूज करेंगे और जिसके थ्रू हम डिजायरेबल जीन को ट्रांसफर करेंगे। अब ये कैसे क्या होता है, मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या, कुछ को पता भी होगा, जीन क्लोनिंग क्या, जीन ट्रांसफर क्या, ये मैं आपको बिल्कुल सारा का सारा भी समझाऊंगा। बट मैं बस यहां पर आपको ये बताना चाह रहा हूं कि कैसे biotechnology की शुरुआत हुई, कैसे दिमाग में आया कि biotechnology जैसा कुछ होना चाहिए, राइट। ठीक है, तो इनको भी हम डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लेना, इसको मैं डिस्कस करूंगा। अब बताना मुझे अगर आपको समझ में ना आए तो। Fate of a piece of DNA, तो देखो तीन टर्म्स है, तीन टर्म्स क्या क्या थे, उसी फॉर्म में लिखते थे। तीन टर्म्स थे बच्चा लोग, एक तो था रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तीन टर्म्स क्या क्या थे बच्चा लोग, एक तो था रिकॉम्बिनेंट डीएनए, एक था जीन क्लोनिंग, ठीक है, और एक क्या था, जीन ट्रांसफर। ठीक है, तो इन टीम्स, तीन टर्म्स का मतलब समझते हैं। और वहीं पर एक मैंने टर्म लिख रखा है, fate of a piece of DNA. एक पीस ऑफ डीएनए का फेट क्या होगा, अब इनको लिंक करते हैं। देखो अभी हमने बात समझी, क्या बात समझी, हमने ये समझा कि biotechnology की मदद से मैं एक डिजायरेबल जीन को, यस, biotechnology की मदद से मैं मात्र एक डिजायरेबल जीन को ट्रांसफर कर सकता हूं एक ऑर्गेनिज्म में और उसको एक्सप्रेस करवा सकता हूं। तो ये जो ये पीस ऑफ डीएनए है ना बच्चा लोग, यहां पर वो पीस ऑफ डीएनए क्या है, डिजायर्ड लिख रखा है मैंने यहाँ पे, डिजायरेबल जीन, इसको हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोल सकते हैं डिजायरेबल जीन, या फिर हम बोल सकते हैं जीन ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं, एक पीस ऑफ डीएनए को, पीस ऑफ डीएनए क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यह एक desirable gene, gene of interest. इसको बना के भी देख सकते हो आप, कैसे देख सकते हो भाई, देखो ना, फॉर एग्जाम्पल एज्यूम करो इसे ऐसे। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, ये डीएनए का एक फ्रेगमेंट है, उसमें जीन कौन सा है यहाँ पर, एक्स। ये डीएनए का एक फ्रेगमेंट है जिसमें जीन कौन सा है, जीन एक्स। ठीक है बात। अब फेट का मतलब क्या है, देखो आप इसको क्या ट्रांसफर कर रहे हो, आप इसको होस्ट में भेज रहे हो। हम इसको कहां भेज रहे हैं, होस्ट में। हम इसको कहां भेज रहे हैं, होस्ट में। होस्ट मतलब एक ऑर्गेनिज्म के अंदर भेज रहे हो ना। याद करो genetic engineering, alter the chemistry, genetic material की केमिस्ट्री को चेंज कर रहे हैं, इसको होस्ट ऑर्गेनिज्म में डाल रहे हो, तो इसको होस्ट में ट्रांसफर कर रहे हो। तो आप बच्चों जीन को, एक डिजायरेबल जीन को ट्रांसफर कर रहे हो। पहला टर्म का मतलब एक डिजायरेबल जीन को आप ट्रांसफर कर रहे हो होस्ट के अंदर। ठीक है, फेट मतलब बच्चे फ्यूचर, हाँ जी बिल्कुल सही, फेट मतलब फ्यूचर होता है, यस। ठीक है, ओके। देखो तो डिजायरेबल जीन या जीन ऑफ इंटरेस्ट या एक डीएनए फ्रेगमेंट जिसमें हमारा डिजायरेबल जीन एक्स है, इसको हम होस्ट में ट्रांसफर कर रहे हैं, यानी हम क्या कर रहे हैं, जीन ट्रांसफर। पहले वर्ड का मतलब क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब दूसरी कहानी सुनो। एक बात सोचो यार, क्या सोचनी है सर? ये सोचना है बच्चा लोग, एक होस्ट है ये, ये एक होस्ट, ये एक होस्ट है, ठीक है। इस होस्ट में, इस होस्ट में ये है बच्चों अपना वो डिजायरेबल जीन, इसको आपने भेज दिया। क्या कर रहे हो आप यहां पर, जीन ट्रांसफर। क्या कर रहे हो आप यहां पर, जीन ट्रांसफर कर रहे हो, ठीक है। और आपने पढ़ा भी होगा इस मेथड को ट्रांसफॉर्मेशन भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। बट मुझे एक बात बताओ, ये जो हमारा जीन हम ट्रांसफर कर रहे हैं होस्ट के अंदर, ये जो हमारा जीन है जिसको हम ट्रांसफर कर रहे हैं होस्ट के अंदर, क्या ये एक्सप्रेस कर जाएगा? इसको आपने भेज दिया और अंदर जाके ये सीधा प्रोटीन बनाना शुरू कर देगा? यस, सीधा अंदर जाकर ये प्रोटीन बनाना शुरू कर देगा? बोलो, हमने इस जीन को ट्रांसफर करा, अब ये सीधा होस्ट में जाकर एक्सप्रेस कर देगा, प्रोटीन बनाना शुरू कर देगा। यस, नहीं बनाएगा, बिल्कुल सही आंसर है। मतलब क्या है? मतलब यह है कि अगर हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट को होस्ट के अंदर ट्रांसफर भी कर दिया है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो एक्सप्रेस करेगा, प्रोटीन बनाना शुरू कर देगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि उसके पास एक्सप्रेस होने के लिए कुछ है नहीं। मतलब क्या है, देखो अगर ये होस्ट ऑर्गेनिज्म के, अगर ये होस्ट ऑर्गेनिज्म के जीनोम में चला जाए, अगर ये होस्ट ऑर्गेनिज्म के जीनोम में लग जाए बच्चों, अगर ये होस्ट ऑर्गेनिज्म के जीनोम में लग जाए तो ये एक्सप्रेस कर सकता है। अगर ये होस्ट ऑर्गेनिज्म के जीनोम में लग जाए तो ये एक्सप्रेस कर सकता है। क्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि जो होस्ट का जीनोम होगा, क्योंकि जो होस्ट का जीनोम होगा उसके पास है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। मैं लिख रहा हूं फिर मैं एक्सप्लेन करूंगा इसको। क्या बोला मैंने? मैंने ये बोला कि अगर नॉर्मली आप भेज रहे हो तो ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। नॉर्मली आप भेज रहे हो तो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, लेकिन अगर ये होस्ट के जीनोम में लग जाए, लेकिन अगर ये होस्ट के जीनोम में लग जाए तो ये एक्सप्रेस कर लेगा। अब होस्ट के जीनोम में लगने से क्यों एक्सप्रेस कर पाएगा? क्योंकि होस्ट के जीनोम के पास है ORI. What is ORI? Origin of replication. What is origin of replication? Origin of replication DNA के अंदर, जीनोम के अंदर वो सीक्वेंस होती है जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। मतलब ये वो सीक्वेंस है जो रेप्लिकेशन स्टार्ट करवाएगी, मतलब कॉपीज बनवाएगी। भाई कॉपी तो बनवानी है क्योंकि रेप्लिकेशन होगा, याद करो सेंट्रल डोगमा, एमआरएनए बनेगा, फिर प्रोटीन बनेगा, जीन एक्सप्रेस करेगा। तो होस्ट जीनोम में लगने की वजह से, ये होस्ट जीनोम में लगने की वजह से एक्सप्रेस कर पा रहा था क्योंकि होस्ट के पास है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब मतलब क्या है इस बात का? मतलब यह है कि अगर आपको एलियन डीएनए भेजना है, क्या है मतलब बच्चों, अगर हमें एलियन डीएनए भेजना है, एलियन डीएनए मतलब gene of interest, alien DNA मतलब जीन ऑफ इंटरेस्ट को, एलियन डीएनए यानी जीन ऑफ इंटरेस्ट को अगर हमें होस्ट के अंदर एक्सप्रेस करवाना है, अगर हमें इसको होस्ट के अंदर एक्सप्रेस करवाना है, इसका एक्सप्रेशन करवाना है, तो इसका, इसको आप जोड़ के दोगे किसके साथ? ओराई के साथ। अगर एलियन डीएनए या जीन ऑफ इंटरेस्ट को हमें होस्ट के अंदर एक्सप्रेस करवाना है तो इसको हमें लिंक करके भेजेंगे किसके साथ? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन के साथ भेजेंगे, क्योंकि ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन वो सीक्वेंस है जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा, मतलब ये अपनी कॉपीज बना पाएगा इंडिपेंडेंटली। तो यहां से आपको किसकी किसकी इंपॉर्टेंस पता चलती है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन की।
क्लियर है? क्लियर क्लियर ठीक है। अब मैंने एक बात बोली, मैंने क्या बात बोली? मैंने बोला कि होस्ट के अंदर जाकर ये एक्सप्रेस करेगा, अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा। होस्ट के अंदर जाकर एक्सप्रेस करेगा, अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा। बच्चों अपनी डिट्टो मल्टीपल कॉपीज बनाना, अपनी डिट्टो मल्टीपल कॉपीज बनाना यानी जीन की क्लोनिंग, अपनी डिट्टो मल्टीपल कॉपीज बनाना मतलब जीन की क्लोनिंग, मतलब जीन की क्लोनिंग। ठीक है। तीसरी बात सुनो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए अभी हमने बात करी कि एलियन डीएनए तब एक्सप्रेस करेगा, एलियन डीएनए तब एक्सप्रेस करेगा जब उसको मिलेगी ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन ऐसा तो है नहीं कि रास्ते में पड़ी हुई उठा लिया और लगा दिया, भाई ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन आपको इस्तेमाल करनी पड़ेगी। किसकी इस्तेमाल करनी पड़ेगी? एक कैरियर की इस्तेमाल करनी पड़ेगी। वो कैरियर क्या हो सकता है? वो कैरियर हो सकता है वेक्टर। अब ये क्या चीज है? देखो याद करो, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज याद करो, जिस तरीके से मलेरिया का जो पैरासाइट होता है प्लाज्मोडियम, उसको ट्रांसफर करने के लिए एक वेक्टर चाहिए होता है, कैरियर चाहिए होता है, जिसे हम बोलते हैं female Anopheles mosquito. In the similar way अगर एलियन डीएनए को, अगर एलियन डीएनए को होस्ट के अंदर ट्रांसफर करना है, एलियन डीएनए को बच्चा लोग होस्ट डीएनए के अंदर ट्रांसफर करना है, सॉरी एलियन डीएनए को अगर होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर ट्रांसफर करना है तो यहां पर भी एक वेक्टर की, एक कैरियर की जरूरत पड़ती है। और ये जो वेक्टर और कैरियर है इसी के पास होती है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। क्या होती है? Origin of replication. और इन दी एंड में यही बोलूंगा कि देखो एलियन डीएनए है और क्या है? वेक्टर है। एलियन डीएनए है बच्चों, वेक्टर डीएनए है, इन दोनों को जहां आपने मिलाया वहीं बनेगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए। आरडीएनए मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्या बोला मैंने? एलियन डीएनए को अगर आप वेक्टर डीएनए से मिला दो, वेक्टर डीएनए क्या है? वेक्टर डीएनए बेसिकली एक डीएनए है जिसके पास खुद की ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है। तो देखो वेक्टर डीएनए है, वेक्टर डीएनए में आपने एक नया डीएनए का पार्ट लगाया है, वेक्टर डीएनए में आपने एक नया जीन लगाया है, तो मतलब आपने उसकी सीक्वेंस को रिकंबाइन करा है, आपने उसकी सीक्वेंस को रिकंबाइन करा है, मतलब आपने बनाया रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो ये हो गई तीसरी चीज, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्लियर है? क्लियर?
समझ में आया रिकॉम्बिनेंट डीएनए? तीनों टर्म्स हमने पढ़ ली हैं, क्या क्या किसका मतलब है, आई होप आपको क्लियर होगा। बच्चे पक वेक्टर और पीबीआर थ्री टू टू हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे। अभी मैं आपको वेक्टर नहीं पढ़ा रहा हूँ, खाली आपको टर्म्स के मीनिंग क्लियर कर रहा हूँ कि किसका क्या मतलब है जो एनसीईआरटी ने बोली थी। क्लियर छे, वेरी गुड। तो देखो, the techniques of genetic engineering which include creation of recombinant DNA, use of gene cloning. पहले तो बोला गया रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्रिएट करना है, जीन क्लोनिंग करनी है, जीन ट्रांसफर करना है, जो क्या करेगा इस परेशानी को जो था ना कि डिजायरेबल के साथ अनडिजायरेबल जा रहा था उसको हम दूर कर सकते हैं। और इसी वजह से रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बोलूं या biotechnology की वजह से खाली डिजायरेबल जीन ट्रांसफर होता है किसके अंदर, होस्ट ऑर्गेनिज्म में। ये तीनों टर्म्स का मतलब क्लियर है और आई गेस आपको ये स्टेटमेंट भी अब क्लियर होगी। यस, क्लियर। रिकॉम्बिनेंट डीएनए दोबारा बता देता हूं, देख लो बच्चों। मैंने ये बोला है, देखो आपको पता है एलियन डीएनए हमें ट्रांसफर करना है, बट हमें पता चला कि एलियन डीएनए खुद जाएगा तो एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, तो हमें क्या पता चला कि उसे चाहिए ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन इतनी आसानी से तो मिलेगी नहीं। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन किसके पास मिलेगी आपको? एक कैरियर के पास, जिसको हम बोलते हैं वेक्टर। तो एलियन डीएनए को वेक्टर डीएनए के साथ जोड़ा, एलियन डीएनए को वेक्टर डीएनए के साथ जोड़ा, क्या बना? Recombinant DNA. देखो ना, वेक्टर डीएनए के अंदर आपने एक फॉरेन जीन को लगाया, एलियन डीएनए को लगाया, वेक्टर डीएनए के अंदर आपने एक फॉरेन जीन को लगाया, तो क्या बनेगा भाई? सीक्वेंस रिकंबाइन होगी, बनेगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए और आरडीएनए। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन वो सीक्वेंस होती है जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है भाई, ओरिजिन शुरुआत, ठीक है। चलो अब बात करते हैं फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए की, और यहां पर आपको दोबारा समझ में आ जाएगा कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या होता है। दोबारा से रिपीट कर दूंगा मैं यहां पर एक बारी। फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए की बात करते हैं तो बच्चों फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए की अगर हम बात करें तो इसको क्रिएट करा था Stanley Cohen and Herbert Boyer ने 1972 में। फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए को Stanley Cohen and Herbert Boyer ने क्रिएट करा था 1972 में। अब कैसे करा था उसको समझते हैं, देखिए, देखना ध्यान से। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, ठीक है, native plasmid of Salmonella typhimurium, native plasmid of Salmonella typhimurium. सुन लो बात दोबारा से, जो जीन ट्रांसफर था, जीन क्लोनिंग थी, रिकॉम्बिनेंट डीएनए था, दोबारा से यहाँ पर एक्सप्लेन हो जाएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। जिन लोगों को डाउट आ रहा है अगर अभी भी, तो वैसे I hope आना नहीं चाहिए, बट अगर अभी अभी भी आ रहा है तो क्लियर हो जाएगा, टेंशन ना लें। सुनिए ध्यान से। तो बच्चों फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए की बात कर रहे हैं, जिसको बनाया था स्टैनली कोहेन ने, हर्बर्ट बॉयर ने 1972 में। सुनिए इन्होंने क्या करा, इन्होंने एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन निकाला। एक बैक्टीरिया से इन्होंने क्या करा बच्चों, एक बैक्टीरिया से इन्होंने निकाला एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन। अब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन क्या करेगा, वो अपने आप को बता रहा है, वो एंटीबायोटिक से बचाएगा। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन जो एंटीबायोटिक से एक ऑर्गेनिज्म को बचाएगा, ठीक है। उसके बाद सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम बैक्टीरिया लिया इन्होंने। सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम क्या करता था, कौन सी बीमारी कॉज करता था, जल्दी से पहले मुझे चैट बॉक्स में बता दो, फिर मैं बताऊंगा आगे कहानी। यस, सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम क्या करता था बता दो जल्दी से, बताओ। बिल्कुल सही, very good, yes, typhoid cause करता था। तो देखो नेटिव प्लाज्मिड, अब नेटिव प्लाज्मिड का मतलब क्या होता है, नेटिव मतलब उसका खुद का प्लाज्मिड, नेटिव मतलब उसका खुद का प्लाज्मिड। अब मैं इसको भी बता देता हूं क्योंकि इसमें भी डाउट आएगा। मैंने लिख दिया है भाई प्लाज्मिड का मतलब, क्योंकि इसमें भी डाउट हो सकता है। बैक्टीरिया जानते हैं आप लोग, बैक्टीरिया यानी प्रोकैरियोट। प्रोकैरियोट की बात करें तो प्रोकैरियोट के पास होता है एक क्रोमोसोमल डीएनए जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, उसको बोलते हैं न्यूक्लियोइड। देख भी लो भाई, ये एक बैक्टीरिया है। बैक्टीरिया की अगर हम बात करें, बैक्टीरिया में बच्चों एक तो होता है क्रोमोसोमल डीएनए, बैक्टीरिया में एक तो होता है chromosomal DNA, well defined nuclear membrane absent होती है, इसलिए इसको न्यूक्लियोइड बोलते हैं। उसके अलावा बैक्टीरिया में, उसके अलावा बैक्टीरिया में बच्चों एक और डीएनए होता है सर्कुलर डीएनए, एक और डीएनए होता है जिसको बोलते हैं सर्कुलर डीएनए। क्या बोलते हैं? ऑटोनोमस, खुद के ऊपर डिपेंडेंट है, सेल्फ डिपेंडेंट है, खुद के ऊपर डिपेंडेंट है, सेल्फ डिपेंडेंट है, ऑटोनोमस है।
एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है, क्रोमोसोमल के अलावा है, क्रोमोसोमल के अलावा है, सर्कुलर है डीएनए, तो इसको बोलते हैं प्लाज्मिड। क्या बोलते हैं इसको? प्लाज्मिड बोलते हैं, ठीक है। तो नेटिव प्लाज्मिड का मतलब क्या है? जितने भी बैक्टीरिया होते हैं मोस्टली बैक्टीरिया पे क्रोमोसोमल डीएनए के अलावा, मोस्टली बैक्टीरिया के पास क्रोमोसोमल डीएनए के अलावा एक और एक्स्ट्रा सर्कुलर क्रोमोसोमल डीएनए होता है जिसको बोलते हैं प्लाज्मिड। नेटिव प्लाज्मिड मतलब उसका खुद का प्लाज्मिड उसके खुद के पास था, ठीक है बात। अब सुनो आगे की कहानी, अब करना क्या है सुनो, उन्होंने क्या किया था वो सुनते हैं आगे की कहानी, ठीक है। तो इन्होंने नेटिव प्लाज्मिड लिया, ठीक है। अब इन्होंने क्या कहा कि भाई इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को इसके साथ जोड़ना है, इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को इसके साथ जोड़ना है। जोड़ने से पहले एक बात समझनी है, क्या बात समझनी है बच्चों? Antibiotic resistant gene, antibiotic resistant gene हमने निकाला, स्टैनली कोहेन हर्बर्ट बॉयर ने इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को एक बैक्टीरिया से निकाला। इतना आसान है, बैक्टीरिया ले उसे मारा थड़ थड़ थड़, उससे कहा दे दे, उसने दे दिया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन। ऐसे होता है, कैसे निकालेंगे? कोई एंजाइम होगा ना। तो ये जो antibiotic resistant gene Stanley Cohen and Herbert Boyer ने निकाला, किसकी मदद से निकाला? एक एंजाइम की मदद से। क्या कर रहे हैं वो? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को कट करके बाहर निकाल रहे हैं। कट करना है, क्या चाहिए? कैंची चाहिए, लेकिन ये कैंची थोड़ी अलग टाइप की है, ये सीजर थोड़ी अलग टाइप की है, इसको बोलते हैं मॉलिक्यूलर सीजर। क्यों बोलते हैं मॉलिक्यूलर सीजर? क्योंकि देखो डीएनए में से निकाल रहे हैं। डीएनए बायोमोलिक्यूल चैप्टर में चलते हैं भाई, बायोमोलिक्यूल पढ़े थे, बायोमैक्रोमोलिक्यूल पढ़े थे हमने। तो बायोमोलिक्यूल या बायोमैक्रोमोलिक्यूल को कट करना है तो हमने इस्तेमाल करे मॉलिक्यूलर सीजर्स। किसका इस्तेमाल करा? मॉलिक्यूलर सीजर्स का। बात समझिए ध्यान से कि इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ा, जिस ऑर्गेनिज्म के पास था उसमें से इसको बाकी चीजों में से कट करके निकाला। तो कट करने के लिए हमने कैंची का इस्तेमाल करा, यानी मॉलिक्यूलर सीजर्स का, क्योंकि डीएनए को कट कर रहे हैं, बायोमोलिक्यूल को कट कर रहे हैं, ठीक है। अब मॉलिक्यूलर सीजर्स का example restriction enzyme, molecular scissors का एग्जांपल रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ठीक है बात समझे। चलिए अब जोड़ने का समय आ गया, तो किस तरीके से इसको कट करके निकाला, किस तरीके से इसको कट करके निकाला, वो तो आंसर मिल गया मॉलिक्यूलर सीजर और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से। अब करना क्या है कि इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को इसके साथ जोड़ना है। जोड़ते हैं, जोड़ते हैं, जोड़ो जोड़ो जोड़ो। देखो नेटिव मींस बच्चे उसका खुद का।
हाँ जी, सुनिए बात को। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को, जिसको आप यहां पर जीन ऑफ इंटरेस्ट भी बोल सकते हैं, इसको हम जीन ऑफ इंटरेस्ट भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये जीन जिसको मिलेगा उसके पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट आ जाएगा, एक नई पावर आ जाएगी। सुनो, तो हमें क्या, हमने क्या करा, इसको जोड़ रहे हैं। तो बच्चों जोड़ना, लिंक कर रहे हैं, जोड़ने के लिए लिंक कर रहे हैं, जोड़ने के लिए लिंक कर रहे हैं। लिंक और क्या बोल सकते हैं, लाइगेशन। लिंक और क्या बोल सकते हैं, लाइगेशन। अब लाइगेशन परफॉर्म करना है हमें, क्या परफॉर्म करना है, लाइगेशन परफॉर्म करना है। तो लाइगेशन के लिए we will use another enzyme that is known as DNA ligase. तो कटिंग के लिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम मॉलिक्यूलर सीजर, जोड़ने के लिए डीएनए लाइगेस। ठीक है, अब बात सुनो ध्यान से। ये जो नेटिव प्लाज्मिड है बच्चा लोग, ये जो नेटिव प्लाज्मिड है, इस नेटिव प्लाज्मिड के पास अपनी खुद की ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन भी तो होगी। इस नेटिव प्लाज्मिड के पास अपनी खुद की ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन भी होगी। अब आप कहोगे ऐसे क्यों सर? मैंने क्या बोला था, ऑटोनॉमस है ये। ऑटोनॉमस मतलब खुद के ऊपर सस्टेन है, सेल्फ डिपेंडेंट है। सेल्फ डिपेंडेंट का मतलब इसको जब रेप्लिकेट करना है ये करेगा। तो रेप्लिकेट करने के लिए क्या चाहिए, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन इसके पास ऑलरेडी है। यहां पर भी बना देता हूं, बाद में नहीं आई, इसके पास पहले से ही थी और आई। तो, तो ये जो हमारा प्लाज्मिड है, ये जो नेटिव प्लाज्मिड है, यही क्या है यहां पर हमारा, यही तो है अपना वेक्टर, यही क्या है अपना, यही है बच्चा लोग अपना वेक्टर। तो देखो वेक्टर में जीन ऑफ इंटरेस्ट को लगाया, वेक्टर में जीन ऑफ इंटरेस्ट को लगाया, मतलब वेक्टर की जो डीएनए सीक्वेंस थी हमने वो रिकंबाइन कर दी, वेक्टर की जो सीक्वेंस थी हमने रिकंबाइन कर ली, और यहां पर बन गया है क्या, यहां पर बन गया है फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्या बन गया है, फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया है। समझे, क्लियर? बोलो, समझ में आया? तो जिन लोगों को रिकॉम्बिनेंट डीएनए पहले नहीं समझ में आया, अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। लेकिन कहानी यहां तक खत्म नहीं हुई है। सुनो सुनो सुनो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए समझ में आया? बिल्कुल। दो टर्म रह गए सर, एक तो जीन क्लोनिंग था और दूसरा था हमारा जीन ट्रांसफर। कर लेते हैं वो भी। देखिए जनाब, अब होस्ट ऑर्गेनिज्म चाहिए ना, जीन ट्रांसफर करना हो या जीन को एक्सप्रेस करवाना हो तो आपको क्या चाहिए, आपको होस्ट ऑर्गेनिज्म चाहिए। तो हमने इसके रिश्तेदार को ढूंढा, किसके रिश्तेदार को, सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के। सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का एक रिश्तेदार है जो हम सबका फेवरेट रहा है हमेशा से, हमने इसका एग्जांपल बहुत बार रटा है, याद करा है, एस्चेरिचिया कोलाई। कौन है वो? एस्चेरिचिया कोलाई। देखो।
या दूसरा कलर यूज करते हैं ताकि क्लैरिटी बनी रहे। तो बच्चा लोग ये है अपना एस्चेरिचिया कोलाई। और एस्चेरिचिया कोलाई कौन है? एस्चेरिचिया कोलाई रिलेटिव है किसका? Close relative of Salmonella typhi. ठीक है, सुनते जाना पूरी कहानी, कंफ्यूजन रहेगी नहीं, कभी भूलोगे नहीं। फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना कैसे था, बना के छोड़ेंगे इसे, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक बताओ। ओके, तो ये अपना एस्चेरिचिया कोलाई है, इसके अंदर ट्रांसफर कर देते हैं। ठीक है, तो हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए पढ़ लिया, हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए पढ़ लिया। अब देखो इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हमने होस्ट में ट्रांसफर करा है। होस्ट कौन है हमारा यहाँ पर? एस्चेरिचिया कोलाई। होस्ट कौन है? एस्चेरिचिया कोलाई। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हमने एस्चेरिचिया कोलाई में ट्रांसफर करा है, मतलब बच्चा लोग हमने करा है जीन ट्रांसफर, हमने करा है जीन ट्रांसफर। दूसरे टर्म का दोबारा से एक्सप्लेनेशन क्या मतलब है, दोबारा से समझ लो ताकि क्लैरिटी रहे, कोई कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। ठीक है, ओके, जीन ट्रांसफर कर दिया। अब फाइनली क्या चाहिए हमें? हमने क्या पढ़ा था जेनेटिक इंजीनियरिंग में, हमें फिनोटाइप चेंज करना है। क्या फिनोटाइप चेंज करना है? एक बात बताओ, इस ई कोलाई के पास, एस्चेरिचिया कोलाई के पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस नहीं था। इस एस्चेरिचिया कोलाई के पास अब तक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस नहीं था, लेकिन अब हमने इसके अंदर ट्रांसफर कर दिया है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन। क्या ट्रांसफर कर दिया है? Antibiotic resistant genes. For example ARG, antibiotic resistant gene transfer कर दिया इसको। एआरजी क्या है? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन। ठीक है, तो अब जब ये बच्चों एक्सप्रेस करेगा, ओरिजिन ऑफ एप्लीकेशन है, अब ये जब जीन एक्सप्रेस करेगा, प्रोटीन बनाएगा, तो इसके पास ई कोलाई के पास क्या आ जाएगा? ई कोलाई के पास अब नया क्या आ जाएगा? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आ जाएगा। क्या आ गया इसके पास? इसके पास आ गया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। और जब ये मल्टीप्लाई करेगा, मल्टीप्लाई करेगा मतलब क्या, वही बाइनरी फिजन याद कर लो अपनी। मल्टीप्लाई करेगा मतलब क्या, बाइनरी फिजन को याद कर लो।
जब ये मल्टीप्लाई करेगा तो इसकी बहुत सारी कॉपीज बनेगी भाई। मल्टीप्लाई करेगा एक से दो, दो से चार सेल, चार से छह सेल, सॉरी चार से आठ सेल, इस तरीके से, तो इसकी भी तो कॉपी बढ़ती जाएगी, मतलब इसकी मल्टीपल कॉपीज बन जाएगी, मतलब क्या हो जाएगी, क्लोनिंग हो जाएगी। तो क्लोनिंग का मतलब क्या है, मल्टीपल कॉपीज बनना। क्लोनिंग का मतलब क्या है बच्चा लोग यहां पर, मल्टीपल कॉपीज बनना। तो फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे बना था हमने वो जाना, और किस तरीके से जब इस जीन को हमने इकोलाई में ट्रांसफर करा तो उसने जब मल्टीप्लाई करा, इस जीन ने एक्सप्रेशन करा, तो इस जीन की भाई बहुत सारी कॉपी इसकी प्रोजेनी में ट्रांसफर हो गई ना। दिया हमने इसको था, लेकिन अब इसकी प्रोजेनी के पास भी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आ चुका है, इस जीन की मल्टीपल कॉपीज बन चुकी है, मतलब जीन क्लोनिंग हो चुकी है दोबारा से। तीनों चीज को हमने दोबारा समझ लिया, और आप देख सकते हो कि खाली डिजायरेबल जीन को भेजा हमने, खाली डिजायरेबल जीन को भेजा हमने होस्ट ऑर्गेनिज्म में। पहले सारा बेसिक समझा, उसको हमने अप्लाई करके इसको बनाया, और ये है पूरा का पूरा वो क्वेश्चन आ जाए फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे बना था, क्या फायदा हुआ, तो आप समझ सकते हो। तो फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए से क्या बेनिफिट हुआ, फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए जब बनाया तो उससे फायदा ये हुआ कि एस्चेरिचिया कोलाई के बाद एक नया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आ गया था, डिजायरेबल जीन आ गया था विदाउट अनडिजायरेबल जीन। एक बच्चा क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये इन कैसे गया, मतलब ये बेसिकली जीन ट्रांसफर के बारे में पूछना चाह रहा है कैसे गया। तो बच्चे जीन ट्रांसफर कैसे हुआ, मतलब बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुआ, वो आगे के लेक्चर में पूरा मैं बताऊंगा। टेक्निक्स जैसे कि बायोलिस्टिक गन, माइक्रो इंजेक्शन, ये मैं आगे पढ़ाऊंगा। फिलहाल के लिए अभी आप ना पढ़ो, फिलहाल के लिए जो है टॉपिक को उस तरीके से समझो। कई बच्चों को लग रहा होगा सर ने ये क्या बेकार सा फ्लो चार्ट बनाया, वो एक्चुअल में बच्चों ये समझाने के लिए बनाया था ताकि आपको थोड़ा सा रिटर्न फॉर्म में भी आइडिया रहे, और ये हमारा प्रॉपर उसका आइडिया कैसे क्या करना था, ठीक है। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन वो होता है जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट प्रोवाइड करता है ऑर्गेनिज्म को। क्लियर बच्चे? क्लास खत्म होने के बाद आपको रिटर्न नोट्स pw के ऐप पे मिल जाएंगे, वहां से इसे डाउनलोड करो, आराम से नोट्स बनाना, साथ साथ भी लिख सकते हो, मैं तो टाइम दे रहा हूं लिखने का साथ साथ, ठीक है। अब आओ आगे, क्या समझा आज, आज की पूरी क्लास में हमने? एनसीईआरटी में ना लास्ट में ये दे रखा है कि क्या है मतलब। तो हमने देखो जेनेटिकली मॉडिफाई करना है एक ऑर्गेनिज्म को, हमें जेनेटिकली मॉडिफाई करना है एक ऑर्गेनिज्म को, जेनेटिकली मॉडिफाई करना है एक ऑर्गेनिज्म को, तो उसके तीन बेसिक स्टेप है। ये तीनों बेसिक स्टेप हम ऑलरेडी समझ चुके हैं आज की क्लास में, बस एक बार रीड करना है ताकि आपके दिमाग में ये स्टेटमेंट फीड हो जाए कि मतलब क्या है, समझे? ये, ये तुम्हारे दिमाग में चलते रहना चाहिए मतलब क्या है, क्यों है। देखो there are three basic steps in genetically modified organism.
सबसे पहले क्या भाई, डिजायरेबल जीन, डिजायरेबल जीन कहां मिलेगा? एक पर्टिकुलर डीएनए में। Identification of DNA with desirable genes, क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है इसकी मदद से खाली डिजायरेबल जीन को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम क्या करोगे आप? सबसे पहला काम हम ये करेंगे, हम उस डीएनए को आइडेंटिफाई करेंगे जिसमें हमारे डिजायरेबल जीन होंगे। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर बच्चों आपको पता होगा टीनोफोरा एक फाइलम होता है जिसमें बायोल्यूमिनेसेंट प्रॉपर्टी होती है। जेलीफिशेस होती है जिनके पास बायोल्यूमिनेसेंट प्रॉपर्टी होती है, मतलब ये वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है जो लाइट को एमिट करते हैं। पसंद आ गया, हमने क्या करा, उस जीन को कोई बंद कर रहा है, निकालो उस जीन को बाहर, उस जीन को अपने घर के पेट में डालेंगे, किसमें? एक चूहे में। चूहा लिया, उसके अंदर लगा दिया, अब रात को वो चूहा चमकेगा भाई, लाइट की जरूरत नहीं आपको, ठीक है। तो introduction of DNA with desirable gene, but इस जीन को एक्सप्रेस करवाना है, तो इस जीन को जब एक्सप्रेस करवाना है तो क्या चाहिए आपको बताओ? जीन को एक्सप्रेस करवाना है तो क्या चाहिए आपको? होस्ट ऑर्गेनिज्म चाहिए। Introduction of identified DNA into the host. अब ये जो आइडेंटिफाइड डीएनए है ना बच्चों, इससे कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ये जो आइडेंटिफाइड डीएनए है ये बेसिकली क्या है, ये है आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए। सबसे पहले एक डीएनए को आइडेंटिफाई करा जिसमें डिजायरेबल जीन होगा, उस डिजायरेबल डीएनए के फ्रेगमेंट को या रिकॉम्बिनेंट डीएनए को फिर ट्रांसफर करेंगे होस्ट के ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है। और जब इसको इंट्रोड्यूस डीएनए को बच्चों आपने ट्रांसफर कर दिया होस्ट के अंदर, फिर क्या करोगे? होस्ट के अंदर चाहोगे वो एक्सप्रेस करे, एक तो एक्सप्रेस करेगा और मल्टीपल कॉपीज बनाएगा, क्लोनिंग करेगा। कैसे करेगा भाई? जब वो होस्ट मल्टीप्लाई करेगा तो उसके बच्चों में, उसके प्रोजनी में भी वो चीज जाएगी, मतलब एक से बहुत सारी कॉपीज बन जाएगी, मतलब क्लोनिंग हो जाएगी। Maintenance of introduce DNA into the host जरूरी है ना, जो हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए होस्ट में ट्रांसफर करा है वो मेंटेन रहना चाहिए। जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमने होस्ट में ट्रांसफर करा है वो मेंटेन रहना चाहिए, क्योंकि मेंटेन रहेगा तो वो एक्सप्रेस करता रहेगा, एक्सप्रेस करता रहेगा तो प्रोजेनीज में ट्रांसफर होता रहेगा, मल्टीपल कॉपीज बनती रहेगी, क्लोनिंग होती रहेगी। Maintenance of introduced DNA into the host and transfer of DNA to its progeny. Progenies ताकि क्या बनेगी, फाइनल आउटकम क्या है, what is the final outcome? Multiple copies. What is the final outcome? Multiple copies बनेगी। और मल्टीपल कॉपीज मतलब क्या हो रहा है उसका, क्लोनिंग होती जा रही है, ठीक है ना। अब याद रखना, तीनों बेसिक स्टेप समझ में आएगी नहीं आए बताओ मेरे को।
कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि पता चले कि आपको कुछ समझ में आया कि नहीं आज की क्लास। चलो पहला question, The DNA molecule to which the gene of interest is integrated for cloning is called. पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन कह रहा है वो कौन सा डीएनए मॉलिक्यूल होता है जिससे हम जीन ऑफ इंटरेस्ट को जोड़ते हैं? वो कौन सा डीएनए मॉलिक्यूल होता है जिससे हम जीन ऑफ इंटरेस्ट को जोड़ते हैं ताकि उसकी क्लोनिंग हो सके? बताइए आंसर। और मैं बोलूँगा कि ऑप्शंस की जगह अगर तुम ऑप्शन का मेंशन करोगे टर्म तो ज्यादा बेटर रहेगा ताकि पता चले आंसर क्या है। बच्चे आप एनसीईआरटी से ही पढ़ सकते हो, बिल्कुल पढ़ सकते हो, एनसीईआरटी से भी नोट्स बना सकते हो, कोई ऐसा जरूरी नहीं है कि नोट्स आप बनाओ, इट्स अप टू यू कि आपको कैसा फेवरेबल रहे। यस, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। कई बच्चे बोल रहे हैं वेक्टर, बिल्कुल सही होगा आंसर, ऑप्शन डी ही होगा आंसर, वेक्टर। देखो टेम्पलेट आपको पता है डीएनए रेप्लिकेशन में, डीएनए रेप्लिकेशन में जो डीएनए की फ्रेगमेंट एज अ रेफरेंस काम होती है उसको टेम्पलेट बोलते हैं। नहीं, अब देखो कैरियर ठीक है, but what is the optimum word? Vector. और अभी आप आगे पढ़ोगे कि आगे के लेक्चर में इसको हम बोलते हैं क्लोनिंग वेक्टर। क्यों बोलते हैं क्लोनिंग वेक्टर? क्योंकि ये क्लोनिंग करवाता है जीन ऑफ इंटरेस्ट की, तो vector is the optimum word. Transformer जो ट्रांसफॉर्मेशन करवा दे, तो यहां पर ऐसा कुछ नहीं है। करेक्ट आंसर क्या होगा? वेक्टर होगा। ठीक, बढ़िया। ये देखो, the cutting of DNA at specific locations became possible with the discovery of। बच्चों डीएनए की कटिंग स्पेसिफिक लोकेशन पर पॉसिबल हो पाई किसकी डिस्कवरी से? डीएनए को आप स्पेसिफिक लोकेशन पे कट कर पा रहे हो किसकी डिस्कवरी से? बता दो, पता है आपको? आकाश रॉय, बिल्कुल सही answer. Yes yes yes, very good very good, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। सेलेक्टेबल मार्कर नहीं, सेलेक्टेबल मार्कर वो होता है बच्चों जो ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट के बीच में बताता है। ये आगे के लेक्चर में पढ़ेंगे प्रॉपरली, तो अभी घबराए ना। लाइगेस आपको पता है, लाइगेस काम करेगा लाइगेशन का यानी लिंकिंग का। Restriction enzymes, yes, restriction enzyme DNA को स्पेसिफिक लोकेशन पे रिकॉग्नाइज करता है, देन कट करता है, तो ये बिल्कुल सही है। प्रोब, प्रोब क्या होता है बच्चों? प्रोब होता है सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या फिर सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए जो कि रेडियो एक्टिवली लेबल्ड होता है, जो कि रेडियो एक्टिवली लेबल्ड होता है। और रेडियो एक्टिवली लेबल्ड होने से क्या फायदा है बच्चों? ये एक स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस को एक ये स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस से जाकर बाइंड कर सकता है, लेकिन कटिंग के लिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को इस्तेमाल करोगे, इसको मॉलिक्यूलर सीजर भी बोलते हैं। बिल्कुल सही। नेक्स्ट बताओ इसका answer. Which of the following are used in gene cloning? इनमें से किसको, इनमें से किसको बच्चों जीन क्लोनिंग में हम यूज करते हैं, बताओ। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। प्लाज्मिड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। न्यूक्लियोइड पहले बता दूं बच्चों, प्रोकैरियोट्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, उनका जो क्रोमोसोमल डीएनए होता है उसको बोलते हैं न्यूक्लियोइड। क्या हो जाएगा ये? ये हो जाएगा chromosomal DNA of what? Prokaryote, lysosome, क्या lysosome is basically what? Suicidal bag. Capsid क्या होता है बच्चों? प्रोटीन कोट होता है वायरस का, जो उसके जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करके रखता है। और डी ऑप्शन है plasmid, extra chromosomal autonomous circular DNA, जो कि क्लोनिंग वेक्टर की तरह काम करता है। तो आंसर होगा option number D. Gene cloning के लिए हमें क्लोनिंग वेक्टर की जरूरत होती है, एग्जांपल हो जाएगा प्लाज्मिड। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट देखो, करो, बताओ। The specific sequence of DNA that initiate replication of alien DNA in recombinant DNA technology is called as. Specific sequence DNA की बच्चों, स्पेसिफिक सीक्वेंस डीएनए की जो रेप्लिकेशन को स्टार्ट करती है, स्पेसिफिक सीक्वेंस डीएनए की जो रेप्लिकेशन को स्टार्ट करती है, किसकी? एलियन डीएनए की रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में कौन सी है वो बताओ, बताइए बताइए। यस यस यस, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यस, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन बिल्कुल सही है। यस, वो डीएनए की सीक्वेंस जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है क्या बोलते हैं उसको? Origin of replication. Initiation sequence नहीं, ओरिजिन ऑफ डीएनए नहीं, इनिशिएशन ऑफ डीएनए नहीं, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन शॉर्ट में और I. Correct answer option B.
ये बताओ चलो। देखो आज का लेक्चर अगर आपने अच्छे से समझा है तो इनमें से एक क्वेश्चन पे भी अटकोगे नहीं, और यही क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके एग्जाम में। देखो दो फायदे, आज का लेक्चर अच्छे से समझा है, कंसेप्ट क्लियर, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो रही है, और टर्म टू के एग्जाम में आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस, तो तीनों में कहीं फंसोगे नहीं, ठीक है। देखो autonomously replicating circular extra chromosomal DNA is, autonomously replicating circular extra chromosomal DNA is क्या होगा? यस बिल्कुल सही, प्लाज्मिड आंसर होगा, बिल्कुल सही। वेक्टर, फिलहाल वो वेक्टर नहीं पूछ रहा है, वो पूछ रहा है कि autonomously replicating circular extra chromosomal DNA जो होता है किसके अंदर? प्रोकैरियोट्स के अंदर। किसके अंदर बच्चा लोग? प्रोकैरियोट्स के अंदर। क्या बोलेंगे उसे? वेक्टर नहीं। कैप्सिड आपको पता है, प्रोटीन कोट ऑफ वायरस अभी बताया था मैंने, क्या है ये? प्रोटीन कोट ऑफ वायरस है। प्लाज्मिड, यस। बैक्टीरियोफाज क्या होता है? बैक्टीरियोफाज वो वायरस होता है बच्चों दैट इन्फेक्ट्स बैक्टीरियोफाज, बैक्टीरिया को खाने वाला। ये वो वायरस है जो किसको इन्फेक्ट करता है? बैक्टीरिया को करता है, ठीक है, बढ़िया। Next, the core techniques that enable birth of modern biotechnology. वो कौन सी दो कोर टेक्निक थी जिसने मॉडर्न Biotechnology को बर्थ करा था? मैंने वैसे हिंट दे दी आधी, कोई नहीं, चलो बताओ बताओ। बिल्कुल सही आंसर सी होगा बच्चों, जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या जेनेटिक मटेरियल को ऑल्टर कर दो, उसकी केमिस्ट्री को ऑल्टर कर दो ताकि फिनोटाइप ऑल्टर हो जाए। केमिकल इंजीनियरिंग, उसको स्टेराइल कंडीशन वाला एनवायरनमेंट देना ताकि डिजायरेबल माइक्रोब ही ग्रो करके लार्ज स्केल पर। तो बोथ ए एंड बी किसमें दे रखा है? ऑप्शन नंबर सी में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही सिंपल, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, देख लो, कोई डरने वाली बात नहीं है। देखो, which of the following can not be related to biotechnology. इनमें से किसको बच्चों हम Biotechnology से, इनमें से बच्चों किसको हम Biotechnology से रिलेट नहीं कर सकते, इनमें से किसको हम Biotechnology से रिलेट नहीं कर सकते?
बताओ। यस, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। Biotechnology से क्या बेनिफिट हुआ था भाई? ट्रेडिशनल टेक्निक का इस्तेमाल करके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं, वेरिएशन आती है, बेनिफिशियल होता है, ठीक है बात, लेकिन डिजायरेबल जीन के साथ अनडिजायरेबल जीन भी जा रहे थे वहां पर। लेकिन इसमें क्या होगा कि undesirable gene introduce target organism में, टारगेट ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है बच्चों, यहां पर होस्ट में नहीं होगा। क्या? अनडिजायरेबल जीन टारगेट ऑर्गेनिज्म में इंट्रोड्यूस नहीं होगा, तो इसको हम रिलेट नहीं कर सकते। किससे रिलेटेड है? ट्रेडिशनल टेक्निक से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? ट्रेडिशनल टेक्निक से। Integration of natural science and organism, हाँ जी यस, याद है यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology की definition. Techniques to alter the chemistry of DNA, बच्चों केमिस्ट्री ऑफ डीएनए को अल्टर करना है, यानी यहां पर किसकी बात हो रही है? जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात हो रही है। उसके बाद maintenance of sterile ambience to enable the growth of only the desired microscope, sorry micro microscope बोल रहा हूं मैं, यस बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग। तो हर ऑप्शन में क्या क्या दिया गया है ये भी मैंने आपको बता दिया है, राइट। बट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, इसको हम रिलेट नहीं कर सकते, खाली डिजायरेबल जाएगा, अनडिजायरेबल नहीं जाएगा। Which of the following specific DNA sequence is responsible for initiating replication? इनमें से कौन सी स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस है जो रिस्पॉन्सिबल होती है रेप्लिकेशन के इनिशिएशन के लिए? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बता दो जल्दी से। Which of the following specific DNA sequence is responsible for initiating replication? बताओ बच्चा लोग, इनमें से कौन सी स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस है जो रिस्पॉन्सिबल है रेप्लिकेशन के इनिशिएशन के लिए? बिल्कुल सही, और I site, origin of replication, वो साइट जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगा। वेक्टर साइट जैसा कुछ भी नहीं है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एक्शन साइट, बच्चों रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एक्शन साइट का मतलब क्या है? जहां पर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या करेंगे, कट करेंगे या फिर क्लीव करेंगे डीएनए को। पैलिंड्रोमिक साइट, भाई रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जिस साइट को रिकॉग्नाइज करता है उसको पैलिंड्रोमिक साइट बोलते हैं। उसको लेफ्ट से रीड करो, राइट से रीड करो, मतलब सेम होता है। नेक्स्ट लेक्चर में इसको पढ़ेंगे अच्छे से, तो टेंशन ना ले, ठीक है।
The linking of antibiotic resistant gene with the plasmid vector became possible with. बच्चों एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को हमने लिंक किया था, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को हमने लिंक करा था प्लाज्मिड वेक्टर के साथ। ये किसकी डिस्कवरी से पॉसिबल हो पाया था? याद करो फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो हमने बताया था, बताओ कौन सा एंजाइम यूज करोगे आप एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को प्लाज्मिड वेक्टर से जोड़ने के लिए? यस, लिंकिंग करनी है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। यस यस यस, बिल्कुल सही, डीएनए लाइगेज, बिकॉज यहाँ पर हमें लाइगेशन या लिंकिंग करनी है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट रहेगा? ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा। ऑल राइट, तो बच्चा लोग आज हमने स्टार्टिंग करी अपनी biotechnology की। देखो वैसे तो ये बहुत इजी है, लेकिन बच्चों को कंफ्यूजन रहती है क्योंकि विजुअलाइजेशन करने में दिक्कत होती है। तो आई ट्राई कि आपको सारी चीजें क्लियर रखूंगा, ठीक है, तो उसके लिए टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है। बट एक बात और बता दूं कि आज की क्लास थोड़ी सी लाइट रखी थी, हल्की रखी थी, ताकि आपको थोड़ा सा एक मतलब होता है ना, दोबारा से एक एक्लेमेटाइज कर जाओ, समझ जाओ कि हाँ ठीक है इस तरीके से कवर करना है। नेक्स्ट क्लास में देखो हम क्या करने वाले हैं, अब हम tools of recombinant DNA technology पढ़ेंगे। हम क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में? टूल्स को पढ़ेंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के, ठीक है। तो नेक्स्ट वाली क्लास थोड़ी सी भारी भरकम होगी, मतलब थोड़ी सी लंबी क्लास होगी, थोड़ा सा पेशेंस रखना, बट मजा आएगा क्योंकि biotechnology is very very interesting और क्लास के साथ ही आपके दिमाग में बैठ जाएगी, कोई टेंशन नहीं रहेगी, ठीक है। तो बस आज इतना ही करेंगे, बाकी करेंगे नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू बच्चों, बाय बाय।